हाय, तो ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें हम लोगों को, को सिर्फ छोटा सा एप्लीकेशन है कोलिनियर वेक्टर्स का बस। तो इसमें ए और बी दिए हुए हैं, दो non zero non collinear vectors हैं। हम लोगों के एक्स की वैल्यू निकालनी such that this vector and this vector are collinear. तो कोलिनियर वेक्टर हम लोगों को पता है क्या होते हैं। कोलिनियर वेक्टर्स ऐसे वेक्टर्स होते हैं जिनका पैरेलल सपोर्ट होता है। This implies कि वेक्टर सेम डायरेक्शन में भी हो सकता है और एंटी पैरेलल्स भी हो सकते हैं। तो देखते हैं क्या करते हैं। इन दोनों वेक्टर को बोला गया है कि ये लोग कोलिनियर हैं, तो कोलिनियर है तो इसका मतलब ये वेक्टर और दूसरा वाला वेक्टर सिर्फ मैग्नीट्यूड में डिफरेंस होगा। अगर इसको मैं एक ऐसा एक नंबर लैम्डा से मल्टीप्लाई कर दूं कि इसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन इस तरह से सेटिस्फाई हो जाए कि वो इसके बराबर हो जाए, तो दोनों वेक्टर इक्वल हो जाएंगे। तो it just depend on lambda. Direction कैसे, अगर लैम्डा निगेटिव हुआ तो फिर हो सकता है उनकी डायरेक्शन सेम आ जाए अगर एंटी पैरेलल है तो, और अगर लैम्डा पॉजिटिव हुआ तो फिर दोनों मतलब सेम डायरेक्शन के वेक्टर हैं। तो it's only depend on lambda. So यहाँ पर ए को कंपेयर करते हैं, बी को कंपेयर करते हैं, दो इक्वेशन बनेंगी, सॉल्व कर लेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। सिंपल है। तो ए का कोफिशिएंट यहाँ पर एक्स माइनस टू है और यहाँ पर ए का कोफिशिएंट है lambda into two x plus one. पहली इक्वेशन तो ये बन गई। सेकंड इक्वेशन बनेगी वन और minus lambda, one it is equals to minus lambda implies the lambda it is equals to minus one. Lambda is equal to minus one इस इक्वेशन में पुट करेंगे, x minus two it is equal to minus two x minus one. इसको सॉल्व करेंगे, three x it is equals to one, x is equals to one by three. ये हमारा हो गया आंसर। इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।